तो दोस्तों क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको जो भी फॉर्म में मिल जाए, चाहे छोटे वाले फैक्टर्स हो या बड़े वाले फैक्टर्स, छोटे कोएफिशिएंट वाले हो या बड़े वाले कोएफिशिएंट, रूट वाले क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो या फ्रैक्शन वाले, यहां तक कि डेसिमल वाले क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्यों ना आ जाए, इतना वादा करते हैं कि इस सेशन के बाद आपको ये सब बिल्कुल तंग नहीं करेंगे, उल्टा आप उनको तंग करेंगे। कैसे? जो पांच मार्क के क्वेश्चन आपको बैंक के प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में देखने के लिए मिलते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन से, उनको एक डेढ़ मिनट में लिपटा के उनको तंग करेंगे, इतना वादा करते हैं। तो सेशन के एंड तक देखिए, इतने गजब के ट्रिक, इतने गजब के कॉन्सेप्ट के साथ हम आपको समझाएंगे कि कोई एक क्वेश्चन आपसे ना बने ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। तो चलिए पहले छोटे से लेके बड़े तक सबका सफर स्टार्ट करते हैं। Hello friends, myself Kaushik Mohanty, welcome to our channel Career Definer. तो चलिए तो दोस्तों ये रहा हमारा सबसे पहला सवाल, और पहले ही सवाल में हमें दो किस्म के क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखने के लिए मिल रहे हैं। एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन x के फॉर्म में, दूसरा वाला y के फॉर्म में। यहां से हमें x का वैल्यू निकालना है, यहां से हमें y का वैल्यू निकालना है, और लास्ट में x और y के बीच में एक जबरदस्त सा रिलेशन बताना है कि वाकई में x y से बड़ा है या छोटा है, ग्रेटर इक्वल है, लेस इक्वल है या इक्वल है, या कोई रिलेशन संभव नहीं है, पॉसिबल नहीं हो रहा, रिलेशन कैनॉट बी एस्टैब्लिश हो रहा है। वो सब हमें तभी पता चलेगा जब x के वैल्यू और y के वैल्यू हम निकाल पाए। तो तो यहां पे निकालने के लिए हम जो मेथड यूज करेंगे उसको कहा जाता है पेयरिंग ऑफ फैक्टर्स। हम फैक्टर्स के पेयर करके उनको निकालेंगे। कैसे पेयर करना होता है, क्या करना होता है, प्यार नहीं पेयर, ठीक है, क्या कुछ करना होता है, तो इन चीजों को देखिए। तो सबसे पहले आपको ये गोल्डन टेबल याद रखना होगा, छोटा सा है कि अगर मेरे इक्वेशन के सिंबल माइनस प्लस होंगे तो उसके जो दो रूट्स आएंगे प्लस प्लस। सर ये इक्वेशन का सिंबल क्या होता है? अब देखिए ये रहा आपका इक्वेशन। इक्वेशन में आपको हमेशा दो सिंबल मिलेंगे, क्योंकि तीन टर्म के फॉर्म में मिलेंगे और तीन टर्म के बीच में दो ही आपके सिंबल मिलेंगे। ये फर्स्ट सिंबल, ये सेकंड सिंबल। यहाँ पे फर्स्ट माइनस सेकंड प्लस, तो ये माइनस प्लस ये रहा। और अगर माइनस प्लस के फॉर्मेट में इक्वेशन है तो उसके जो दो रूट्स आएंगे वो क्या आएंगे, प्लस प्लस। मतलब इतना तो कंफर्म है कि इसके जो दो रूट्स आने वाले हैं, वैल्यूज आने वाले हैं, वो क्या क्या आने वाले हैं, प्लस और प्लस में आने वाले हैं, इतना कंफर्म है, डन। अब दूसरे वाले इक्वेशन की बात करूंगा तो यहाँ पे फर्स्ट सिंबल प्लस और सेकंड सिंबल प्लस है, मतलब ये प्लस प्लस के कैटेगरी में है। प्लस प्लस के फॉर्मेट में अगर है तो इसके जो दो रूट्स आएंगे क्या आएंगे, माइनस माइनस आएंगे। तो y के जो दो वैल्यूज आएंगे वो किसमें आएंगे, माइनस माइनस। अब सबसे पहले तो दिमाग का सदुपयोग कीजिए और ये बताइए कि x के जो दो वैल्यूज आने वाले हैं क्या वो पॉजिटिव आने वाले हैं, बिल्कुल। Y के जो दो वैल्यूज आने वाले हैं क्या वो नेगेटिव आने वाले हैं, बिल्कुल। क्या आपको x और y के बीच में वैल्यू चाहिए? नहीं, आपको रिलेशन चाहिए। तो यहीं से मैं तो बता सकता हूं ना कि x का जो पॉजिटिव वैल्यू होगा वो हमेशा y के नेगेटिव वैल्यू से ज्यादा रहेगा। मतलब सिर्फ सिंबल देख के ही मैं इस सवाल का आंसर बता सकता हूं कि x should be greater than y। आगे और कुछ करने की जरूरत नहीं, काम खत्म पूरा। मतलब स्क्रीन के ऊपर देखा आपने minus plus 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 minus minus, हाँ भैया x greater than y, दो सेकंड का आंसर। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होगा, ये कोइंसिडेंस है, ऐसे एक आध क्वेश्चन आपको मिलेंगे, सारे के सारे तो नहीं मिलेंगे। तो वहां पे हमें रूट्स निकालना होगा। तो अब रूट्स कैसे निकालेंगे?
सबसे लास्ट टर्म पे फोकस कीजिएगा और लास्ट टर्म को ऐसे तोड़िए। अब 96 को तो कैसे भी तोड़ा जा सकता है, 96 into one, thirty two into three, twenty four into four, sixteen into six, twelve into eight, लेकिन ऐसा मुझे तोड़ना है जैसे कि ये सेकंड सिंबल क्या है अपना, सेकंड सिंबल अपना प्लस है, जिनको प्लस करने से बीच वाला टर्म यानी कि कितना 20 आना चाहिए, माइनस वाइनस को भूल जाइए, क्या आना चाहिए, 20 आना चाहिए। लास्ट टर्म 96 तोड़ना है, हाँ सर, कैसे तोड़ना है कि प्लस करने से, प्लस क्यों, क्योंकि सेकंड सिंबल प्लस का है, प्लस करने से क्या आना चाहिए, बीच वाला टर्म 20 आना चाहिए। अब यहीं पे मैंने देखा कि 96 को हम तोड़ सकते हैं, बिल्कुल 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 12 और 8 में तोड़ सकते हैं। अब सर यही तो सीखने आए थे कि 12 और 8 कैसे निकलेगा। भैया 2 डिजिट का आप विद प्रैक्टिस बहुत स्पीड में निकाल सकते हैं, 2 डिजिट के लिए भी ये मेथड यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर मैं मेथड 3 डिजिट के लिए दिखाऊं तो अच्छा लगेगा। 96 सबके दिमाग में आना चाहिए कि 12 और 8 को मिलाने से 20 और मल्टीप्लाई करने से 96, तो ये तो आगे मेरे एक्स के वैल्यूज। अगर वो कैसे लाना है सीखना है तो यहां पे सीखे ना कि 231 का कैसे निकालते हैं। अब 231 को तोड़िए, ऐसे तोड़िए कि जैसे यहां पे जो दो फैक्टर्स होंगे उनको ऐड करने से बीच वाला टर्म 32 होगा। और एक चीज का खासम खास ध्यान रखिएगा, जो वैल्यू बड़ा होगा उसको पहले डालिएगा और जो वैल्यू छोटा होगा उसको बाद में डालिएगा। 12 और 8 तो मिल गया, अब 12 बड़ा है इसीलिए मैंने 12 को पहले डाला, 8 छोटा है इसीलिए उसको बाद में डाला। अब देखिए 231 को हमें ऐसे फैक्टर्स में तब्दील करना है जैसे ऐड करने से 32 हो, ये तभी मिलेगा जब इसको मैं फैक्टराइज करूंगा। अब फैक्टराइज कैसे होगा, अब देखिए ये रहा अपना 231, इसको अगर मैं छोटे छोटे टर्म्स में फैक्टराइज करके करते चलो, मतलब छोटा नंबर से, तो 231 क्लियरली 3 से डिविजिबल होगा, 3 में जाएगा तो ये 3 7 जा 21 और एक बार 21 तो 3 7 जा। अब ये 77 तो क्लियरली 7 में जाएगा, छोटे से बड़े तक आइएगा, ठीक है। स्टार्टिंग में अगर 11 कट गया तो गलत हो जाएगा, थोड़ा चीज को सीखिएगा। अब 7 में जाएगा तो ये बनेगा आपका कितना 11। अब यहां पे एक चीज आपको ध्यान देना है कि इन फैक्टर्स में से ही आपको ढूंढ के निकालना है कि कैसे ऐड करने से 32 बनेगा। अब देखिए अगर मैं 7 इंटू थ्री ट्वेंटी वन को 11 के साथ पेयर कर दूं तो बढ़िया सा आ जाएगा। अब देखिए 3 इंटू सेवन अगर मैं लूंगा तो ये तो कितना आएगा 21, और ये तो अपना 11 बैठा है, तो 21 इंटू इलेवन अगर मैं ऐड करूंगा तो 32 आएगा, और मल्टीप्लाई करने से तो 231 आना ही आना है क्योंकि उसी के फैक्टर से तो है। तो मुझे क्लियरली पता चल गया कि दो फैक्टर जिनको ऐड करने से 32 और मल्टीप्लाई करने से 231 कौन कौन है, 21 है और 11 है। पहले कौन से नंबर को डालेंगे, बड़े नंबर यानी कि 21, फिर कौन से नंबर को डालेंगे, छोटा नंबर यानी कि 11। हालांकि यहां पे प्लस प्लस और माइनस माइनस में कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि आप इधर डालिए इधर डालिए ये तो 8 12 ही रहने वाला, इधर डालिए इधर डालिए ये माइनस ग्यारह माइनस इक्कीस ही रहने वाला है। लेकिन जब एक प्लस एक माइनस का आएगा थर्ड केस में या फिर फोर्थ केस में, तो पहले बड़े को रखना है फिर छोटे को रखना है। अब भी अगर मैं कंपेयर करूं तो प्लस का 12 माइनस के 21 से बड़ा है, माइनस के 11 से भी बड़ा है, प्लस एट माइनस के 21 से बड़ा है और माइनस के 11 से बड़ा है। वो तो स्टार्टिंग के दो सेकंड में हमने बता दिया था कि एक्स वाई से क्या आएगा, बड़ा आएगा। अब देखिए यही होता है पेयरिंग ऑफ फैक्टर्स की, इन्हीं में से मुझे पेयर करना है 7 और 3 21 11। इसी तरह पेयर अप करके हम बड़े नंबर्स के फैक्टर भी निकालेंगे। तो चलिए थोड़े और नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट लेवल को लेके चलते हैं। चलिए तो ये रहा हमारा दूसरा सवाल जहां पे हमने और थोड़ा लेवल को बढ़ा दिया कि अगर ऐसे भयंकर भयंकर मिले तो आपको क्या करना है। आपको तो सिंपल फंडा पता है। अब यहां पे हम पहले चेक कर लेते हैं क्या सिंबल से कुछ सवाल बन सकता है। अब देखिए प्लस प्लस है तो दो रूट्स माइनस माइनस आएंगे, प्लस प्लस है तो दो रूट्स अगेन माइनस माइनस आएंगे। अब माइनस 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 में कौन बड़ा कौन छोटा तो बताना मुश्किल है। तो इस सवाल को हमें पूरा फैक्टराइजेशन मेथड में करना होगा। आगे और भी ट्रिक बताएंगे, लेकिन इसको अगर मैं फैक्टराइज करूं तो सबसे पहले आपको 252 को तोड़ना होगा। ऐसे तोड़ना होगा जैसे कि सेकंड सिंबल क्या है, प्लस, उनको प्लस करने से ऐड करने से कितना बन रहा हो, 32। अब मैंने कहा था आपको छोटे छोटे नंबर से फैक्टराइज करते चलना है। 2 से मैंने फैक्टराइज किया, ये बन गया मेरे पास 126, फिर 2 से मैंने फैक्टराइज किया, ये बन गया 63, अब 3 से मैंने तोड़ा, ये बन गया 21, अब फिर से मैंने 3 से तोड़ा, ये बन गया आपका 7। अब यहां पे मुझे ढूंढने हैं फैक्टर्स कहां कहां मिलेगा। अब देखिए सबसे लास्ट अगर मैं देखा हूं, नजर घुमाऊंगा, 7 है। अब 7 को अगर मैं 3 21 के साथ लूंगा, बाकी 3 इंटू टू सिक्स, सिक्स इंटू टू ट्वेल्व बन जाएगा। अब 21 इंटू ट्वेल्व तो आपका 33 बन जा रहा है, तो ये तो पॉसिबल नहीं होगा। तो इन्हीं में से अगर मैं पेयर करूं, 7 को 3 के साथ पेयर करने से तो नहीं आ रहा। तो देखते हैं 7 को अगर मैं 2 के साथ पेयर करूं तो 7 को 2 के साथ पेयर करने से ये आ गया मेरे पास कितना, 14, और बाकी मेरे पास 2 इंटू थ्री सिक्स, सिक्स इंटू थ्री बन गए मेरे पास कितने, 18। अब अगर मैं 18 और 14 को ऐड करूंगा तो क्लियरली कितना आ जाएगा, 32 आ जाएगा। गजब है या नहीं? तो इन्हीं में से आपको फैक्टर्स ढूंढने होते हैं छोटे छोटे नंबर्स करके। अब और 252 के पीछे क्यों भागेंगे हम, छोटे फैक्टर्स के पीछे भागेंगे। तो 18 और 14 को ऐड करने से 32 और मल्टीप्लाई करने से तो 252 हो ही रहा है। तो यहाँ पे इक्वेशन का सिंबल प्लस प्लस है, हाँ सर। रूट्स क्या आएंगे, माइनस माइनस, हाँ सर। सर मैंने डाल दिया माइनस माइनस। अब सर क्या करना है, अब यहाँ पे बड़ा नंबर 14 या 18 कौन है, 18 है, तो पहले बड़े नंबर को डालिए 18, छोटा नंबर कौन है 14, फिर 14 को डालिए, तो इसके जो दो रूट्स आए वो कितने आए, minus eighteen minus fourteen. Done, thumbs up. चलिए नेक्स्ट इस सवाल को देखते हैं। तो यहाँ पे ये आपका फैक्टराइज करना है किसको, 770 को। मैंने आपको क्या कहा था, छोटे नंबर से फैक्टराइज कीजिए। 2 से अगर मैं फैक्टराइज करूंगा तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, 385। अब इसको अगर मैं 5 में काटूं तो 5 7 जा 35, अगेन 7। अब इसको मैं अगर 7 में काटूं तो ये बन जाएगा मेरे पास 11। अब यहीं पे अगर मैं नजर घुमाऊं तो देखिए मुझे चाहिए कितना, 57। अगर मैं 11 इंटू सेवन के साथ पेयर करूं तो 77 ऑलरेडी बन चुका है। ऐड करने से 57 कहां आएगा, कॉमन सेंस भी तो है ना आपके पास। 11 इंटू फाइव को ले लूं तो 55, 55 के साथ 2 7 14 को लूंगा तो वो एक्सीड कर जाएगा। अब यही तो एक रास्ता बचा, 11 को 2 के साथ अगर मैं पेयर अप करूं, 11 और 2 का पेयर मुझे कितना देगा, 22।
फाइव और सेवन को अगर मैं पेयर करूं, फाइव और सेवन का पेयर मुझे कितना देगा? थर्टी फाइव। अब थर्टी फाइव और ट्वेंटी टू को ऐड करने से कितना हो जाता है? फिफ्टी सेवन हो जाता है। प्यारा सा काम खत्म। अब मुझे रूट्स कैसे निकालने? इक्वेशन किस फॉर्म में है? प्लस प्लस। रूट्स किस फॉर्म में आएंगे? माइनस माइनस, याद है ना। अब मुझे पहले बड़े वाले को रखना है यानी कि थर्टी फाइव, फिर छोटे वाले को रखना है यानी कि ट्वेंटी टू। अब ये मत कर दीजिएगा कि सर थर्टी फाइव ट्वेंटी टू ना, ये तो अठारह और चौदह से बड़े हैं तो हमारा x जो है वो लेस देन y आ जाएगा। इतना सिखाए हैं क्या इसी वजह से गलत वलत करने के लिए? अब ये एक चीज याद रखिएगा, माइनस अठारह, बस यहीं पे एक चीज लिख रहे हैं, माइनस अठारह और माइनस थर्टी फाइव में कौन बड़ा है पता है? माइनस एटीन बड़ा है। एक चीज याद रखिएगा, क्यों? क्योंकि एटीन छोटा है थर्टी फाइव से, लेकिन एटीन के पहले माइनस का नंबर लगा है तो माइनस में जो छोटा नंबर होगा वो बड़ा होता है, पता है ना। माइनस टू माइनस चार से बड़ा होगा, माइनस एक माइनस छह से बड़ा होगा, तो सिमिलरली माइनस अठारह माइनस पैंतीस से बड़ा होगा, सिमिलरली माइनस अठारह आपके माइनस ट्वेंटी टू भी से भी तो बड़ा होगा, माइनस चौदह माइनस थर्टी फाइव से भी तो बड़ा होगा। एक एक करके लिखना नहीं है, सिखा रहे हैं, सीख जाइए। माइनस चौदह माइनस बाईस से भी तो बड़ा होगा। तो जिस भी तरीके से कर रहा हूं, मेरा जो x का वैल्यू है वो हमेशा y के वैल्यू से बड़ा ही तो आ रहा है। तो फाइनली आंसर आपका क्या हो जाएगा? X greater than y। So clearly my answer will be x greater than y। Clear है? अगर मजा आया तो दमदार तरीके से सेशन को लाइक और शेयर ठोकिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इतने बड़े सवाल हालांकि आपको एग्जाम में कभी देखने के लिए नहीं मिलेगा, लेकिन सीखना हमारा काम है, सीख चलते हैं। तो यहां पे अगर इस चीज को आप पॉज करके कर चुके होंगे, मेरे ख्याल से आंसर इसका हार्डली फाइव सेकंड्स ना, कितना फाइव सेकंड्स तो ठीक है, तो फाइव सेकंड तो ठीक है सर, कैसे हमारा तो नहीं बना अभी तक। अब देखिए ये इक्वेशन किस फॉर्म में है, प्लस प्लस, तो इसके जो दो रूट्स आएंगे वो किस फॉर्म में आएंगे सर, माइनस माइनस। इसके इक्वेशन का फॉर्म क्या है, माइनस प्लस, तो इसके रूट्स क्या आएंगे, प्लस प्लस, ये तो रट्टा रह गया होगा। तो मुझे ये पता है कि इसके जो दो वैल्यूज आने वाले वो नेगेटिव और इसके जो दो वैल्यूज y के आने वाले वो पॉजिटिव। नेगेटिव वैल्यू तो हमेशा पॉजिटिव से छोटा रहेगा, मतलब हमारा आंसर डन क्या हो चुका है, x less than y confirm. लेकिन हमें हमेशा ऐसा नहीं मिलता, ये बस एक नया ट्रिक है तो बार बार लगा के सिखा देते हैं आपको, प्रैक्टिस हो जाएगा आपका। और प्रैक्टिस सेशन कल है, आ जाइएगा याद करके, ठीक है। जितने भी quadratic इक्वेशन है गजब से बनाएंगे। तो चलिए यहां पे अगर मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करूंगा तो मुझे पहले 693 को तोड़ना है। 693 को मैं देखूंगा 6 9 15 3 18, मतलब तीन से जाएगा, तो छोटे छोटे नंबर से मैं अपना काम शुरू कर देता हूं। ये बन गया मेरा 231। अब यहां पे इस चीज को अगर मैं देखूं तो ये अगेन तीन के साथ जाएगा, तीन सेवन जा आपका 21, अगेन आपका सेवन, ये आपका आ जाएगा सेवन और ये आ जाएगा आपका 11। तो अभी मुझे ऐसे फैक्टर्स बनाने हैं जैसे कि इसको मिलाने से कितना आ रहा होगा, क्योंकि सेकंड वाला सिंबल क्या है, प्लस है ना, अगर प्लस है माइनस वाला आएंगे ना, फिक्र क्यों करते हैं, माइनस वाला आएंगे, तो प्लस करने से मुझे क्या चाहिए, 54 चाहिए। तो क्लियरली यहां पे मैं क्या क्या पेयर अप करने से मेरा आंसर आएगा, जल्दी से मेरे, आप तो अभी कमेंट भी नहीं कर सकते। तो यहां पे मैं देखूंगा इलेवन, इलेवन को अगर मैं सेवन के साथ पेयर किया तो 77 वो एक्सीड कर जा रहा है 54 को। तो 11 को अगर मैं 3 के साथ पेयर करूंगा तो 11 इंटू थ्री का पेयर मुझे कितना देगा, 33 का देगा।
और सेवन इंटू थ्री का पेयर मैं अगर कर दूंगा तो वो मुझे कितना देगा, 21 का देगा। और 33 और 21 को ऐड करने से गजब सा 54 आ जाएगा। तो मुझे मिल चुके हैं रूट्स की 33 21 आने वाले हैं, बस सिंबल्स डालना बाकी है। प्लस प्लस में अगर इक्वेशन है तो रूट्स क्या आएंगे, माइनस माइनस। तो पहले बड़े नंबर 33 को डाल दिए, फिर छोटे नंबर 21 को डाल दिए, तो रूट्स आ गए आपके minus thirty three minus twenty one. Done. Next हम बात करते हैं 520 को फैक्टराइज। भैया मुझे तो दिख रहा है ये दो में जाएगा 260, सर मुझे तो दिख रहा है फिर दो में जाएगा 130, मुझे दिख रहा है दो में जाएगा 65, फिर पांच में जाएगा 13। अब अगर मैं 46 ऐड, सेकंड सिंबल प्लस है ना, ऐड करके 46 बनाना चाहता हूं तो 13 को 5 के साथ तो पेयर नहीं कर सकता, क्योंकि 13 को मैं 5 के साथ पेयर करने से 65 आ जाएगा, ऑलरेडी एक्सीड कर चुका है। तो 13 को किसी भी एक 2 के साथ पेयर करके देखते हैं। 13 को मैंने 2 के साथ पेयर किया तो 13 इंटू टू मुझे कितना मिला, 26। अब बचे मेरे पास 2 इंटू टू फोर, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी। क्या इन दोनों को ऐड करने से 46 बन रहा है? डन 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 बन जा रहा है। तो क्लियरली 26 और 20 को ऐड करने से 46, मल्टीप्लाई करने से 520, रूट्स आ चुके हैं। इक्वेशन का सिंबल क्या था, माइनस प्लस, तो रूट्स क्या आएंगे, प्लस प्लस, लिख दिया है हमने ऑलरेडी पहले से। अब यहां पे अगर मैं बात करूं कि ये वाला जो 26 बड़ा है 20 से, तो पहले 26 को डाल देना है, फिर 20 को डाल देना है। अब भैया जब भी आप कंपेयर करेंगे ये दो प्लस वाले वैल्यूज हमेशा माइनस वाले वैल्यू से क्या आएंगे, बड़े आएंगे ना नहीं। तो सिमिलरली हमने स्टार्टिंग में ही ये ट्रिक कह दिया था कि x आपका क्या होगा, लेस देन y, लेकिन हमारा कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस था, इसीलिए हमने पूरे चीज को एक्सप्लेन किया। तो अभी तक अगर आपको सेशन पसंद आया होगा तो उम्मीद करते हैं आपने लाइक जरूर से ठोक दिया और शेयर करते चलिएगा सेशन को। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट कैटेगरी की ओर, जहां पे एक्स स्क्वायर के आपको कोई कोएफिशिएंट मिल जाए तो क्या करना होता है। चलिए तो दोस्तों अब आ चुका है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4, जहां पे हमारे पास एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कुछ ना कुछ कोएफिशिएंट अटैच्ड है। जब भी आपके पास कोएफिशिएंट अटैच्ड रहते हैं तो ये नॉर्मल सा फंडा मैं भी आपको पढ़ाया हूं पहले कि 35 लास्ट नंबर को 3 के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, 21 लास्ट नंबर को 8 के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, लेकिन वो पुराना। कुछ नया करते हैं आज, कुछ नया, कुछ अनोखा, कुछ जबरदस्त, कुछ शानदार। तो ये शानदार ट्रिक हम क्या बताने वाले हैं यहाँ पे, आपको 35 इंटू थ्री पहले 105 करना होगा, फिर 105 को फैक्टर करने होंगे, फिर फैक्टराइजेशन के बाद पेयरिंग करना होगा। अगर पेयरिंग ही करना है और वो भी फैक्टर्स का, तो मैं यहीं से फैक्टर्स ले लूंगा, जैसे कि 1 और मतलब 3 आ जाएंगे 3 के फैक्टर्स, और 35 आ जाएगा 5 इंटू सेवन, क्योंकि और किसी फॉर्म में लिख नहीं सकते। आगे आएंगे जिनको वैरायटी फॉर्म्स में लिखा जा सकता है, टेंशन नहीं, आराम से प्यार से समझिए ना। अब ये 1 3 और 5 7, अगर मैं पहले 35 इंटू थ्री करके 105 भी पहुंचता ना तो उसी के यही तीन फैक्टर्स ही आते और कोई दूसरा नहीं आ जाता। तो अभी मुझे ऐसे पेयर अप करना है, पेयरिंग ऑफ फैक्टर्स ना, ऐसे पेयर अप करना है कि जैसे उनको ऐड करने से 22 आ जाए, बस इतना काम खत्म। अब पेयर जब करेंगे एक चीज ध्यान रखिए, फर्स्ट प्रायोरिटी आप किसको दीजिएगा, फर्स्ट प्रायोरिटी आप उनको दीजिएगा कि इस टोटल इधर के फैक्टर्स में से किसी एक फैक्टर को इधर के एक फैक्टर्स के साथ आपको पेयर करना है। तो आगे अगर मैं वन को फाइव के साथ पेयर करूं तो वन इंटू फाइव फाइव, तो दूसरा pair three into seven twenty one. तो क्या 21 और 5 मिलने से 22 आ रहा है? नहीं, 21 प्लस 5 तो 26 हो रहा है, गलत हो जाएगा। तो डेफिनेटली एक को पांच के साथ अगर पेयर करने से नहीं आ रहा तो मैं सात के साथ पेयर करके देखूंगा। यहीं पे सब कुछ सफल यहीं पे होगा, वैरायटी काइंड के आ सकते हैं, दिखाएंगे ना सब कुछ। वन और सेवन को पेयर करते ही मेरे पास सेवन आ जाएगा। थ्री और फाइव जो बचे कुचे उनको पेयर करते ही ये मेरे पास थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन आ जाएगा। अब फिफ्टीन प्लस सेवन अगर मैं करूंगा तो ट्वेंटी टू आ जाएगा, काम खत्म, रूट्स आ चुके हैं। कैसे? इक्वेशन का सिंबल अगर देखें तो माइनस प्लस, अगर इक्वेशन माइनस प्लस होगा तो रूट्स क्या आएंगे? प्लस प्लस, तो इसके जो दो रूट्स आएंगे वो प्लस प्लस आएंगे। पहले बड़े वाले नंबर यानी कि पंद्रह, उसके बाद छोटे वाले नंबर यानी कि सेवन। बट यहां पे काम खत्म नहीं होता क्योंकि यहां पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है कितना? थ्री। वही थ्री को लास्ट में आपको डिवाइड करना होता है। अब जाके आप बोल सकते हैं काम खत्म हुआ। अगर इतना है तो सर इसको डिवाइड करें, इसके क्या मेथड होते हैं, मेरे तो रूट से मतलब नहीं, मुझे तो कंपेयर करना। आगे देखते हैं। अब यहां पे भी सेम फंडा मुझे अपनाना है। एट को मैं अगर तोड़ूंगा तो एट को क्या तोड़ सकता हूं, बीच वाले टर्म पे दो और चार, बीच बीच वाले टर्म। हमेशा वन को प्रीफर मत कीजिएगा, वन इंटू थर्टी फाइव इनको प्रीफर, यहां पे और कोई रास्ता नहीं था। यहां पे मैं बीच वाले टर्म पे ऊपर फोकस करूंगा, जैसे कि ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और क्या बन सकता है, थ्री इंटू सेवन के अलावा तो और कुछ बन नहीं सकता। अब अगर मैं यहां पे पेयरिंग करूं तो देखिए दो को अगर मैं तीन के साथ पेयर करता तो टू इंटू थ्री सिक्स बनता, सेवन इंटू फोर ट्वेंटी एट बन जाता, तो सेवन इंटू फोर ट्वेंटी एट तो ऑलरेडी ट्वेंटी सिक्स से ज्यादा हो चुका है, वो पेयर नहीं होगा। ये चीज भी सीखते चलिए। तो टू का पेयर थ्री के साथ होगा, सॉरी वो तो नहीं होगा, मना किया अभी फिर बोलने होगा, पागल हो गए। टू का पेयर डेफिनेटली किसके साथ होगा, सेवन के साथ। टू इंटू सेवन आपको कितना बना देगा, फोर्टीन। सिमिलरली अगर फोर और थ्री बचे हैं तो उनका अगर मैं ले लूं फोर इंटू थ्री ये बन जाएगा आपका ट्वेल्व, और फोर्टीन और ट्वेल्व ऐड होने से ट्वेंटी सिक्स भी आ गया सबसे रूट्स आ चुके हैं। अब माइनस प्लस का इक्वेशन है तो रूट्स किसमें आएंगे, प्लस प्लस, ये तो रट ही लिए होंगे। अब प्लस प्लस आने के बाद पहले बड़ा नंबर यानी कि फोर्टीन, फिर छोटा नंबर यानी कि ट्वेल्व, काम खत्म। अब काम खत्म के बाद एक चीज और भूल मत जाइएगा कि वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है, एट, इधर भी एट डिवाइड करना होगा, इधर भी एट डिवाइड करना होगा। यहां पे मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा। पहला तरीका है जो आप लोग सब फॉलो करते हैं रेगुलर बेसिस, जो आप बहुत कंफर्टेबल है, आप वही कीजिए कि आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। फॉर एग्जांपल ये एट को डायरेक्टली उधर लेके मल्टीप्लाई कर दीजिए और ये थ्री को डायरेक्टली लेके इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये पहला मेथड है। दूसरे मेथड और तीसरे मेथड यही सवाल मैं बताऊंगा कि दूसरा मेथड जो है वो डेसिमल वाला है और तीसरा वाला मेथड जो है वो कॉमन सेंस वाला है। अब पहला मेथड अगर मैं डालूंगा तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करने से ये वाला जो डिनोमिनेटर में एट है ना, ये एट चलाएगा ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, और यहाँ पे जो डिनोमिनेटर थ्री है ये चलाएगा इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो फिफ्टीन इंटू यहाँ का डिनोमिनेटर एट बन जाएगा आपका वन ट्वेंटी, सिमिलरली सेवन इंटू एट बन जाएगा आपका 56। इधर अगर मैं करूं 14 इंटू थ्री बन जाएगा आपका 42 और 12 इंटू थ्री बन जाएगा आपका 36। मैं मानता हूं कि 120 जो है वो 42 और 36 दोनों से बड़ा है। सिमिलरली 56 जो है वो भी 42 और 36 दोनों से बड़ा है। अगर 120 56 दोनों ही दोनों 42 और 36 से बड़े होंगे हमेशा, तो फाइनली मेरा आंसर क्या आ जाएगा, x greater than y। Clear है सबको? X greater than y मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन इसको मैं कुछ और अप्रोच से कर सकता था, बिल्कुल कर सकता हूं। कैसे? 15 बाई थ्री, फाइव तो दिखेगा, सेवन बाई थ्री ये आपको दिखना चाहिए कि ये 2.33 होगा, क्योंकि सिक्स बाई थ्री टू होगा उसमें और वन बाई थ्री, ये परसेंटेज का कॉन्सेप्ट है ना, ये थोड़ी ना इनका कॉन्सेप्ट, ये परसेंटेज का है, one by three point three three. Similarly यहां पे अगर मैं करूंगा फोर्टीन बाई एट तो कॉमन सेंस फोर्टीन बाई एट मतलब कितना होगा, आठ में हो गया कंप्लीट वन, मतलब एट बाई एट। अब six by eight, six by eight मतलब three by four, three by four मतलब पॉइंट सेवन फाइव, मतलब ये बन जाएगा आपका वन पॉइंट सेवन फाइव, और ये जो है ये बन जाएगा आपका क्लियरली वन पॉइंट फाइव, क्योंकि चार में अगर काटूंगा तो ये तीन बटे दो आएगा, तीन बटे दो मतलब वन पॉइंट फाइव। अगर मैं सेवन की बात करूं, सेवन भी इससे ज्यादा है, इससे ज्यादा है। सिमिलरली ये टू पॉइंट थ्री थ्री भी इससे ज्यादा है, इससे ज्यादा है, तो अगेन मेरा आंसर क्या आ गया, x greater than y. This was the second method. मैं हमेशा नहीं बताऊंगा, एक ही मेथड बताऊंगा, कॉमन सेंस वाला। अब कॉमन सेंस क्या कहता है, पंद्रह बटे तीन तो पांच आएगा, कॉमन सेंस। सात बटे तीन टू पॉइंट थ्री थ्री पता नहीं, दो से ज्यादा तो दो से ज्यादा, क्योंकि अगर छह होता तो छह बटे तीन दो आता, ये छह से ज्यादा है मतलब ये तो दो से ज्यादा आने वाला है। हाँ सर, यहां पे ये चौदह बटे आठ दो से कम आने वाले पांच तक तो पहुंच ही नहीं पाएगा, औकात नहीं है। दो के साथ कंपेयर करने के लिए दो से ज्यादा आएगा या कम आएगा? कम। सर कैसे पता? अरे भैया ऊपर अगर सिक्सटीन होता तो सिक्सटीन बाई एट टू आता, ये तो फोर्टीन है, कम बैठा है तो ये टू से कम आएगा, तो ये टू से कम आएगा। अब बारह बटे आठ, ये अगर सोलह होता ऊपर वाला तो सोलह बटे आठ दो आता, लेकिन ये तो बारह बैठा है मतलब ये दो से कम आएगा, मतलब ये दो वैल्यूज दो से कम है और ये तो दो से ज्यादा है तो ये बड़ा रहने वाला है, और ये तो भैया पांच पे बैठा है, हमेशा बड़ा होगा ही होगा। तो जिस तरीके से करना है कीजिए, x ग्रेटर देन वाई आना कंफर्म है। तीन मेथड बताए, कमेंट करके बोलिएगा आपका फेवरेट कौन सा है। क्या आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करने में मजा आता है, डेसिमल में कन्वर्ट करने में मजा आता है, या कॉमन सेंस यूज करने में मजा आता है? तो चलिए बढ़ते हैं कुछ और शानदार सवालों की तरफ। तो दोस्तों आ चुका है हमारे पास नेक्स्ट लेवल का सवाल, थोड़ा और बड़े कोएफिशिएंट, थोड़े और बड़े नंबर्स और थोड़े और बड़े फैक्टर्स के साथ ये सवाल हमारे सामने बहुत ही गेम खेलने वाला है, क्योंकि यहाँ पे कंपैरिजन भी काफी तगड़ा होने वाला है, तो सब कुछ सीखिएगा इस क्वेश्चन में। चलिए 49 को तोड़ेंगे तो ये बनेगा मेरे पास कितना, सेवन इंटू सेवन, ठीक है। अब 75 को कुछ भी तरीके से तोड़ सकते हैं, जैसे कि मैं अगर कहूं तो 75 इंटू वन।
फिर ऊपर से आऊंगा तो 25 इंटू थ्री, फिर 15 इंटू फाइव। लेकिन मैं क्या करूंगा ना, बीच जितना बीच वाला टर्म, मतलब क्या बात कर रहे हैं, 75 इंटू वन पहले आता, फिर थोड़ा घटाऊंगा तो 25 इंटू थ्री आता, फिर थोड़ा घटाऊंगा तो 15 इंटू फाइव, ऐसे करते करते जो एग्जैक्ट लास्ट की ओर या फिर मिडिल वाले टर्म्स होंगे जहां पे इधर और इधर कॉमन रहेगा, ये 25 बहुत ज्यादा और ये 3 बहुत कम हो जा रहा है। मुझे एक नॉर्मल एवरेज वाला चाहिए, यहीं से स्टार्ट कीजिए, ऐसा नहीं कि वहीं पे मिल जाएगा, ऐसे स्टार्ट कीजिए जो भी आपको दिखे। 75 मतलब क्या दिखा, 15 और 5 दिखा, देखिए अब यहीं पे फैक्टराइज अगर मैं करूंगा और 7 यहाँ पे 2 है तो जिसके साथ भी पेयर करना है कीजिए। 7 को अगर मैं इस 5 के साथ पेयर कर दूं तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, 35। इस 15 को अगर मैं 7 के साथ पेयर कर दूं तो 15 इंटू सेवन आ जाएगा 105। क्या इन दोनों को ऐड करने से जो मिडिल टर्म 140 चाहिए वो मिल रहा है? बिल्कुल, 105 और 35 मिलने से 140 बन रहा है। तो मेरे फैक्टर्स आने के बाद माइनस प्लस अगर है, बार बार ये चीज करके रटवा चुके हैं, तो ये इक्वेशन के सिंबल्स आपके क्या आ गए, प्लस प्लस आ गए। अब प्लस प्लस आने के बाद आपके जो दो रूट्स आएंगे, पहले बड़े को डाल दीजिए यानी कि 105 और फिर छोटे को डाल दीजिए यानी कि 35। अब देखिए ना, पूरा सेम चीज रहता, अगर ये इक्वेशन प्लस प्लस में आ जाता तो यहाँ पे रूट्स क्या आ जाते, माइनस हंड्रेड फाइव माइनस थर्टी फाइव। तो ये चीज में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सेकंड वाला माइनस इसके नेक्स्ट वाला जाएंगे पक्का, नेक्स्ट का नेक्स्ट नहीं तो जाएंगे, ठीक है। माइनस वाला थोड़ा रुकिए, स्टेप बाय स्टेप जाइए। अब 105 और 35 आने के बाद काम खत्म नहीं हुआ, ये रहा हमारे पास 49, ये रहा हमारे पास 49। अब यहां पे अगर मैं तोड़ूंगा तो 20 को 10 इंटू टू भी तोड़ा जा सकता है, लेकिन वो एक्सट्रीम है, 10 2 बड़ा छोटा बीच बीच 4 5, बढ़िया कर रहा हूं, कॉमेडियन बन चुका हूं, 4 5। अब 4 5 आने के बाद इसको तोड़ूंगा तो ये बनेगा मेरे पास कितना, 7 8। फर्स्ट प्रायोरिटी होना चाहिए। अगर 7 8 में नहीं बनता तो मैं 4 इंटू फोर्टीन जाता, अगर 4 इंटू फाइव में नहीं आएगा तो मैं 10 इंटू टू जाऊंगा, लेकिन फर्स्ट प्रेफरेंस इसमें मिल जाएंगे आपको पक्का, एग्जाम लेवल सवाल तो गारंटी मिल जाएंगे। अब इसको अगर मैं पेयर करूंगा, 8 इंटू फोर को अगर मैं पेयर करूंगा तो ये बन जाएगा 32, 7 इंटू फाइव को अगर मैं पेयर करूंगा तो बन जाएगा 35। क्या 35 और 32 को ऐड करने से 67 आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। तो ये रूट्स मिल चुके हैं। अब इक्वेशन का सिंबल माइनस प्लस और उधर नहीं जाऊंगा तो रूट्स क्या आएंगे, प्लस प्लस। अब पहले बड़ा नंबर यानी कि 35, फिर छोटा नंबर यानी कि 32, फिर डिवाइड किससे करना है, कोएफिशिएंट 20 20। अब देखिए यहां पे इधर 20 लेके मल्टीप्लाई करना, हाँ कुछ हद तक सही है, वो हो जाएगा 210 में एक जीरो, 70 में एक जीरो। लेकिन किसी नंबर में 49 का मल्टीप्लाई करना मैं तो कभी सजेस्ट नहीं करूंगा। तो जो लोग हमेशा मल्टीप्लाई के चक्कर में रहते हैं तो उनको पता चल गया होगा कि अगर कोएफिशिएंट बड़े हुए तो उनको डिवाइड बड़े से करना होगा और बड़े बड़े नंबर्स को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो वो प्रॉब्लम है, वो बात अलग है, और फिर काट के मल्टीप्लाई कर सकते हैं वो बात अलग है, लेकिन मुझे सीधा सीधा कॉमन सेंस यूज करना है। सबसे पहले मैं काट रहा हूं, 7 में काटूंगा तो 7 बन जाएगा, 7 में काटूंगा तो 15 बन जाएगा, 7 में काटूंगा 7 बन जाएगा, 7 में काटूंगा तो 5 बन जाएगा। तो ये पहला वाला जो टर्म है वो आ चुका है मेरे पास कितना, 15 अपॉन सेवन, और ये जो दूसरा वाला टर्म है वो आ चुका है मेरे पास 5 अपॉन सेवन। क्लियर है यहां तक? ठीक है, चलिए।
अगर इसको मैं पांच से काटूंगा तो ये सात बन जाएगा, पांच से काटूंगा तो चार बन जाएगा। अब ये देखिए चार से काटूंगा आठ बन जाएगा, चार से काटूंगा पांच बन जाएगा, तो ये आ गया सेवन बाई फोर और ये मेरे पास आ गया एट बाई फाइव। अब देखिए ध्यान से, अब फिफ्टीन बाई सेवन जो है वो टू से ज्यादा, कॉमन सेंस बताया था ना, common sense two point something, two से ज्यादा है। अब ये जो सेवन बाई फोर है वो तो टू से कम है ना, क्योंकि यहां पे अगर एट होता तो एट बाई फोर टू आता, ये एट से कम है तो ये जो वैल्यू है वो टू से कम आएगा, तो ये जो वैल्यू है ये टू से ज्यादा आने वाला है। और ये जो वैल्यू, इसको भी पहले देख लीजिए, फाइव बाई सेवन, ये जो फाइव बाई सेवन है ना, अगर सेवन बाई सेवन होता तो वन आता, अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है तो वो वैल्यू वन से कम होगा, तो मतलब ये जो वैल्यू है ये वन से कम आएगा। कॉमन सेंस का इस्तेमाल करते चलिए। सिमिलरली ये सेवन बाई फोर है, सेवन बाई फोर को अगर मैं कंपेयर करना चाहूं तो ये क्लियरली वन से ज्यादा और टू से कम यहीं के आसपास आएगा ना, वन से ज्यादा टू से कम, मतलब ये हल्का टू से कम आएगा। सिमिलरली एट बाई फाइव की बात करूं तो ये भी हल्का, क्योंकि यहां पे अगर टेन होता तो टेन बाई फाइव आपका आ जाता टू, तो ये भी हल्का आपका टू से कम होगा। तो देखिए यहां पे चीजों को, ये जो टू से ज्यादा है वो तो इन दोनों से बड़ा होगा क्योंकि ये दोनों हल्का टू से कम है, लेकिन ये जो वन से कम नहीं है ये इससे भी कम होगा और इससे भी कम होगा क्योंकि वन से कम है। तो क्लियरली ये वाला वैल्यू इन दोनों से बड़ा है, लेकिन ये वाला वैल्यू इन दोनों से छोटा है। ये लॉजिकल अप्रोच है, ठीक है, वो लगा सकते हैं आप ना मल्टीप्लाई करके या फिर सेवन काट काट के मल्टीप्लाई करके, वो तो मैंने मेथड सिखा दिया है, कुछ अलग सीखिए, अनोखा। चलिए अब अगर मैं देखूंगा तो हमेशा ये नहीं हो रहा कि ये बड़ा आ रहा है या छोटा आ रहा है, कभी बड़ा तो कभी छोटा, कभी बड़ा और कभी छोटा आ जाए तो मैं उनके बीच में ढंग का रिलेशन कभी बता नहीं सकता। तो क्लियरली मेरा आंसर क्या हो जाएगा, relationship can not be established. I guess this is the first question where we are getting relationship can not be established. So whenever you will get the value of x is greater than one y and at some point the value of x is less than y, so we can't establish a relation between them. तो वहां पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, रिलेशनशिप कैनॉट बी एस्टैब्लिश। सही से समझ में आया? यहाँ पे एक नया कॉन्सेप्ट आया, नया लॉजिकल अप्रोच आया, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के अलावा आप कुछ और लगा सकते हैं, तो अगर सीखें तो अच्छा है। अब चलते हैं कुछ ऐसा क्वेश्चन जहां पे ये बीच बीच टर्म्स ना हो के कहां पे चेंज कुछ करना होता है, वो भी थोड़ा सीख लेते हैं। अगर सेशन में है तो सब कुछ सीख के जाइए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जल्दी से। इस सवाल को अगर आप लगा भी देते हैं अप्रोच ना, तो ये सवाल आपका गलत होने के चांसेस 99.99% है। वो क्यों, वो आपको लास्ट में पता चलेगा, लेकिन हम अपने फिलहाल फोकस करते हैं अपने चीज के ऊपर। जो चीज कुछ इस तरह कह रहा है कि 5 को अगर आपको तोड़ना है तो वो 1 इंटू फाइव के अलावा और कुछ फॉर्म ले ही नहीं सकता, लेकिन 54 वेराइटी वेज ले सकता है। ये हमने सीखा अभी कि ये 18 इंटू थ्री का फॉर्म ले सकता है, 9 इंटू सिक्स का फॉर्म ले सकता है, 27 इंटू टू का फॉर्म ले सकता है, 54 इंटू वन। तो मैं जो कॉमन आइडिया है बीच बीच वाले नंबर जो याद रखने हैं वो मैं 9 और 6 का लूंगा।
नाइन सिक्स जब मैंने लिया तो मैंने देखा कि अगर मैं नाइन और फाइव को पेयर कर रहा हूं तो nine into five forty five ज्यादा हो जा रहा है भैया, ज्यादा हो जा रहा है, क्योंकि फोर्टी फाइव में अब सिक्स इंटू वन अगर सिक्स ऐड होगा तो थर्टी थ्री से एक्सीड कर जाएगा। अगर मैं फाइव और सिक्स का पी पेयर लूं तो फाइव इंटू सिक्स थर्टी आता है। अब ये नाइन इंटू वन नाइन का पेयर होने से थर्टी नाइन वो भी एक्सीड कर जा रहा है। मतलब क्लियर आइडिया है कि फाइव को तो और ब्रेक नहीं किया जा सकता। गलत यहीं पे हमने किया कि नाइन और सिक्स में इसको ब्रेक नहीं करना था। अब ये हम कैसे सीखेंगे, विथ प्रैक्टिस ही तो सीखेंगे। तो नाइन सिक्स में अगर आपको काम नहीं दिया तो हम चलेंगे किसकी ओर, थोड़ा इसको बढ़ा दीजिए एटीन और इसको थोड़ा बढ़ा दीजिए एटीन और थ्री, और कुछ तो नहीं। फिर इसमें अगर नहीं होता तो ट्वेंटी सेवन टू, ऐसा नहीं होगा कभी। मेरा काम है ताकि आप ये गलत सलत कमेंट ना करें, सर ये क्वेश्चन नहीं बनना, ये नहीं बनना, इस वजह से इस क्वेश्चन को डालना, नहीं तो आपको बस फैक्टर्स को पेयर करना होता है, आपके ऊपर है, ठीक है। तो ये 18 इंटू थ्री आने के बाद अब मैं पेयर कर सकता हूं, बिल्कुल कर सकता हूं। कैसे, अब देखिए अगर मैं इस फाइव को इस थ्री के साथ पेयर कर दूं तो फाइव इंटू थ्री प्यारा सा कितना आ गया, फिफ्टीन। और अगर मैं इस वन को एटीन के साथ पेयर कर दूं तो ये आ गया आपका एटीन। अब रूट्स आने के बाद प्लस प्लस में अगर इक्वेशन है तो इसके जो दो रूट्स आएंगे वो क्या बन जाएंगे, माइनस माइनस। पहले बड़ा नंबर छोटा नंबर, सब कुछ सही है। अब डिवाइड किससे होगा, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यानी कि फाइव से डिवाइड होगा। रूट्स आ चुके हैं। अब इसका मतलब ये नहीं कि इसको कर दिया माइनस थ्री, रखे रहिए। ये और एक चीज सीखेंगे अभी, क्या यहां पे इसको मैं अगर ब्रेक करूंगा तो वन इंटू फाइव के अलावा कुछ होगा नहीं। सेवेंटी टू का कॉमन ब्रेकेज जो होता है वो नाइन इंटू एट में होता है, ठीक है। हमेशा सिंगल डिजिट में ब्रेक कीजिएगा, डबल डिजिट की ओर पहले फोकस में मत जाइएगा, सिंगल डिजिट्स में फोकस कीजिए। नाइन इंटू एट में मैंने जब किया तो nine into five forty five again exceed कर जा रहा है, एट इंटू फाइव फोर्टी भी तो एक्सीड कर जा रहा है। और एडिशन की बात क्या, तब जाके मैं नाइन और एट को थोड़ा नेक्स्ट की ओर जाऊंगा, टू डिजिट की ओर सोचूंगा। इसको टू डिजिट में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, सपोज इसको मैं कर सकता हूं ट्वेल्व इंटू सिक्स कर सकता हूं, या फिर इसको मैं कर सकता हूं twenty four into three, eighteen into four, eighteen into four में तो बन जाएगा ना। यही चीज आपको देखना है कि ये बन गया आपका कितना, एटीन इंटू फोर। नेक्स्ट वाला हम गए, नेक्स्ट जाते ही जब मैंने देखा फाइव और फोर को मैंने पेयर किया, इसमें अगर नहीं होता तो वैसे ही आपको जाना होता नेक्स्ट वाले मल्टीपल में, जो कि होता कितना ट्वेंटी फोर इंटू थ्री, ऐसा करके आपको मिल जाएगा। तो फाइव इंटू फोर का पेयर करते ही मुझे ट्वेंटी मिल गया, और वन इंटू एटीन तो मुझे एटीन मिलता है। अब ट्वेंटी और एटीन मिल चुके हैं, इक्वेशन का सिंबल प्लस प्लस है तो दो रूट्स जो आएंगे वो माइनस माइनस आएंगे, डिवाइड होगा एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यानी कि यहाँ पे फाइव यहाँ पे फाइव आ चुका है। अब इसका मतलब नहीं कि क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, अरे भैया एक और चीज सीखिए यहाँ पे, जब आप रिलेशन को कंपेयर करते हैं ना तो सब में से जो कॉमन है उनको काट सकते हैं। जैसे कि अगर मैं कहूं कि टू, सपोज मैं कहूं कि eight x is equal to six y, तो यहां पे इसको टू में काटने से फोर, टू में काट के three, four x is equal to three y नहीं लिखते। सिमिलरली आप दोनों साइड को काटा कुटी कर सकते हैं, तो काटा कुटी क्या होगा, कैसे होगा, गंदा हो गया बहुत, तो काटा कुटी कैसा होगा वो चीज पे ध्यान दीजिएगा कि सबके डिनोमिनेटर में फाइव कॉमन दिख रहा है, काट दीजिए।
अगर इसके डिनोमिनेटर में टेन टेन होते, मतलब इसका कोएफिशिएंट अगर टेन होता तो टेन टेन होते, तो वहां पे फाइव, वहां पे फाइव, यहां पे फाइव, टू जा टू जा, टू टाइम्स टू टाइम्स रहता। लेकिन सबके डिनोमिनेटर में तो फाइव है, मैं डायरेक्टली उनको काट सकता हूं। अब काटने के बाद मुझे वो नंबर्स मिल चुके हैं minus eighteen, minus eighteen minus twenty से सर छोटा है, गलत, माइनस एटीन माइनस ट्वेंटी से बड़ा है। आज वही तो सिखाए, और एक बार सीखिए, याद दिलाइए कि नेगेटिव नंबर के साथ अगर छोटा नंबर हो तो उसका वैल्यू ज्यादा रहता है, माइनस टू माइनस छह से बड़ा होता है, ठीक है। माइनस एट की बात करूं तो वो इस माइनस एटीन के साथ क्या होगा, इक्वल होगा, क्योंकि minus eighteen minus eighteen equal होगा। माइनस फिफ्टीन जो है वो माइनस ट्वेंटी से भी बड़ा होगा, और वही माइनस फिफ्टीन जो है वो माइनस एटीन से भी बड़ा होगा। तो हमेशा x या तो बड़ा आ सकता है या तो इक्वल आ सकता है, मतलब बड़ा नहीं तो इक्वल हो सकता है। कौन, x। तो क्लियरली आपका इस सवाल का सही जवाब क्या होगा, x greater equal to y। अब समझे कि ग्रेटर इक्वल y या फिर लेस इक्वल y किस कंडीशन में पॉसिबल होंगे। सारे के सारे ग्रेटर के साथ कुछ इक्वल आ गए तो ग्रेटर इक्वल, सारे के सारे लेस के साथ अगर कुछ इक्वल आ जाते लेस इक्वल, अगर ग्रेटर के साथ लेस आ जाता, जैसे इसका जस्ट प्रीवियस क्वेश्चन, ये वाला पार्ट जो है ये दोनों से बड़ा था लेकिन ये वाला पार्ट दोनों से छोटा है, तो वहां पे आपका कभी भी रिलेशन नहीं बनेगा। तो मतलब आपको कंपैरिजन में कभी भी अपोजिट साइन ग्रेटर लेस मिल जाए कोई भी सीक्वेंस में, वहां पे और आप रिलेशन नहीं बना सकते। लेकिन यहाँ पे तो अपोजिट नहीं मिला, सब कुछ ग्रेटर मिला है, साथ ही साथ एक एडिशनल इक्वल मिला है, तो ग्रेटर भी हो सकता है इक्वल भी हो सकता है। तो इन सवालों का जवाब हमें ऐसा देना होता है। कोई और कंफ्यूजन है तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नेगेटिव वाला। यहाँ पे सेकंड सिंबल जो हमेशा प्लस करते आते हैं, एक माइनस का करके देख लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों इन सवालों पे हमें ज्यादा कुछ दिमाग नहीं लड़ाना है, सेम चीज सेम फंडा करना है, बस एक चीज का ध्यान रखना है, सेकंड सिंबल माइनस आते ही जो दो रूट्स आएंगे ना उनको माइनस करने से ग्यारह आना चाहिए, प्लस करने से नहीं। सिमिलर यहां पे माइनस करने से चौदह आना चाहिए। लेकिन उससे पहले मैं इसका एक गोल्डन ट्रिक पहले बता देता हूं। गोल्डन ट्रिक आपको कुछ ये कहता है कि इसका गोल्डन ट्रिक कुछ ये कहता है कि इस क्वेश्चन का answer relationship can not be established, यानी कि ऑप्शन नंबर फाइव हो जाएगा या फिर ई हो जाएगा, जो भी आपका है। अब ऐसा क्यों? अब देखिए ये वाला इक्वेशन कौन से फॉर्म है, माइनस माइनस, तो इसके जो दो रूट्स आएंगे वो किसमें आएंगे, प्लस माइनस। इसका एक रूट आएगा प्लस में, एक रूट आएगा माइनस में। सिमिलरली ये वाला रूट मतलब इक्वेशन कौन से फॉर्म है, माइनस माइनस, तो माइनस माइनस में अगर है तो इसके दो रूट्स अगेन क्या आएंगे, प्लस माइनस के आएंगे। तो अब जब मैं इस वाले प्लस का वैल्यू को इस वाले माइनस के वैल्यू के साथ कंपेयर करूंगा तो प्लस का वैल्यू हमेशा माइनस के वैल्यू से क्या आएगा, बड़ा आएगा। और अगर मैं ये माइनस का जो भी वैल्यू होगा उसको इस वाले प्लस के साथ कंपेयर करूंगा तो माइनस हमेशा छोटा आएगा। इससे जस्ट प्रीवियस क्वेश्चन में मैंने तो समझाया था कि कभी छोटा कभी बड़ा, अपोजिट सिंबल मिल गए, कुछ पता नहीं चल रहा, तो आंसर आपका क्या हो जाना चाहिए, रिलेशनशिप can not be established. तो सर अगर दो equation minus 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 के फॉर्म में हो तभी होगा? नहीं, यहाँ पे चार पॉसिबल केसेस आते हैं। ये वाला इक्वेशन प्लस माइनस, ये वाला माइनस माइनस, ये वाला माइनस माइनस, ये प्लस माइनस, ये minus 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 plus minus plus minus, sir सब ऊपर से चला गया। अरे भैया छोड़ दो, अगर दो इक्वेशन के सेकंड सिंबल माइनस मिल गए, दो इक्वेशन के सेकंड सिंबल माइनस मिल गए, तो उनके दो रूट्स एक प्लस एक माइनस आना कंफर्म है। प्लस हमेशा माइनस से बड़ा होगा और माइनस हमेशा प्लस से छोटा होगा, तो यहां पे रिलेशन कभी नहीं बनेगा। मतलब एक चीज, अगर दोनों के सेकंड सिंबल माइनस है, दोनों के सेकंड सिंबल माइनस है, तो रिलेशन कभी नहीं बनेगा। इतना हम समझाना चाहते थे। लेकिन अब रूट्स भी निकालते हैं। अब रूट्स निकालेंगे कैसे? अब भैया तीन को तोड़िए, वन इंटू थ्री, अब ट्वेंटी को तोड़िए, चार इंटू पांच। अब टू डिजिट तो जाना नहीं है, टेन इंटू टू तो ले नहीं सकते क्योंकि टू डिजिट, पहले तो फोकस सिंगल डिजिट पे रहेगा, चार पांच ले लिए। अब यहां पे अगर मैं देखूं तो यहां पे अगर मैं तीन को पांच के साथ पेयर कर दूं तो तीन और पांच का पेयर मुझे कितना देगा, पंद्रह देगा। चलिए लिख दिया मैंने पंद्रह। अब बचा मेरे पास एक और चार, एक और चार का पेयर मुझे कितना देगा, चार देगा। और अगर मैं आपको प्यार से समझाऊं इस चीज को, इस प्यारे से कॉन्सेप्ट को, तो एक चीज ध्यान दीजिएगा कि पंद्रह से अगर मेरा चार जाएगा तो मेरा कितना आना चाहिए, ग्यारह आना चाहिए। क्या वही बैठा है? बिल्कुल वही बैठा है। पंद्रह से चार गया, ग्यारह आ गया। तो clearly my answer is plus fifteen minus four, but ये इनकरेक्ट है। क्यों? क्योंकि हमने अभी तक एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यानी कि थ्री को डिवाइड नहीं किया, तो ये डिवाइड हुआ थ्री, ये डिवाइड हुआ थ्री। अब यहां पे चले आते, इसको अगर मैं तोड़ूंगा तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, दो इंटू चार, और ये पंद्रह को अगर मैं तोड़ूंगा तो ये बन जाएगा मेरे लिए तीन इंटू पांच। अब यहां पे अगर मैं फोर और फाइव को पेयर कर दूं, फोर और फाइव का पेयर फोर इंटू फाइव मुझे कितना देगा सर, ट्वेंटी देगा। टू और थ्री का पेयर मुझे कितना देगा सर, सिक्स देगा। तो सर ट्वेंटी और सिक्स को अगर मैं माइनस करूं तो क्या फोर्टीन मिल रहा है? बिल्कुल मिल रहा है, ट्वेंटी माइनस सिक्स फोर्टीन। तो ट्वेंटी और सिक्स मैंने बड़े वैल्यू को पहले, छोटे वैल्यू को बाद में। अब देखा कितना रोल था, बड़े वैल्यू को पहले पंद्रह, फिर छोटे वैल्यू को रखना। अब नेक्स्ट काम क्या है, वाई स्क्वायर के कोएफिशिएंट यानी कि एट को डिवाइड करना। यहाँ पे मैंने एट को डिवाइड किया, यहाँ पे मैंने एट को डिवाइड किया। मैंने कुछ भी यहाँ पे सीधा सीधा नहीं लिखा, कंफ्यूजिंग गंदा मुंदा इसलिए है क्योंकि मुझे कंपेयर करना नहीं है। अब प्लस के वैल्यू इस माइनस सिक्स बाई एट के वैल्यू से तो बड़ा आएगा। अब ये माइनस फोर बाई थ्री का वैल्यू प्लस ट्वेंटी बाई एट से तो छोटा आएगा, कभी छोटा कभी बड़ा, कभी आंसर नहीं आएगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, relationship can not be established. Clear है? अब चलिए एक गजब सा रूट वाला क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करके दिखाते हैं आपको। चलिए अब इन रूट्स वाले क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को कैसे सॉल्व किया जाता है। हालांकि मैंने आपको प्रैक्टिस सेशंस में इसी तरह के सवाल करवाए हैं पहले, लेकिन आज का मोटो कुछ अलग है। अब एक ही सेशन में आपको सब कुछ मिलने वाला है, तो रेडी हो के रहिएगा। नेक्स्ट आपके बहुत सारे अरिथमेटिक चैप्टर्स भी आने वाले हैं। तो चलिए इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो रूट के फॉर्म में, इसको सॉल्व करने का ट्रिक जबरदस्त का बताते हैं। आपको कुछ नहीं करना, आपको सीधा देखना है कि यहाँ पे रूट में कौन बैठा है। सर रूट में रूट थ्री बैठा है, रूट थ्री का स्क्वायर कर दीजिए।
सर रूट थ्री का स्क्वायर कितना होगा? अरे रूट थ्री का स्क्वायर तो थ्री होगा। अब इस थ्री को इस लास्ट टर्म से डिवाइड कर दीजिए। अब 162 बाई थ्री अगर मैं करूंगा तो क्लियरली थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ट्वेल्व यानी कि रहा मेरे पास कितना 54। अब आपको 54 को तोड़ना है, 162 को नहीं, किसको तोड़ना है? 52 को तोड़ना है। अब 52 को ऐसे तोड़ना है जैसे कि सेकंड सिंबल सेम प्रोसेस, सब कुछ सेम है, बस ये रूट थ्री का स्क्वायर को डिवाइड करना था और कुछ नहीं। जो कंफ्यूजन है इधर क्लियर होगा, टेंशन ना लीजिए। अब प्लस करने से कितना आना चाहिए? 15 आना चाहिए। अब 54 को क्या करेंगे भैया, इतना पढ़ाए ये तो बता ही देंगे मेरे ख्याल से, 9 और 6। जब 9 और 6 को ऐड करते हैं तो 15 आता है और 9 और 6 को मल्टीप्लाई करने से 54 आएगा। अब माइनस प्लस है तो रूट्स क्या आएंगे? प्लस प्लस। लेकिन इतने में काम खत्म नहीं हुआ। जैसे इसके प्रीवियस वाले कोफिशिएंट वाले को कोफिशिएंट डिवाइड किया जाता था, यहाँ पे रूट वाले को मल्टीप्लाई किया जाता है। मतलब ये रूट थ्री को इधर लास्ट में लाना पड़ेगा, ये बन जाएगा आपका नाइन रूट थ्री और ये बन जाएगा आपका सिक्स रूट थ्री। क्लियर है? अगर आपको इसके पीछे का बैकग्राउंड नॉलेज चाहिए कि क्यों हो रहा है, उसके लिए मैंने अलग सा वीडियो ऑलरेडी आपको बना दिया है। कहां पे? क्वाड्रेटिक इक्वेशन के कंप्लीट प्लेलिस्ट में देखिए, और गजब के क्वेश्चंस वहां पे मिलेंगे, ठीक है, और गजब तरीके के सवाल। अब यहाँ पे इस सवाल को अगर मैं देखूं तो इस सवाल में आपका कंफ्यूजन कहां होगा? यही रूट टू में। तो रूट टू को हटा देते हैं, कंफ्यूजन कैसे? ये रहा आपका रूट टू। अब रूट टू का अगर मैं स्क्वायर कर दूं तो रूट टू का जो स्क्वायर होगा वो किसके साथ बराबर होगा? टू। अब 36 में टू को डिवाइड करना है, 36 में टू डिवाइड करते ही ये बन जाएगा कितना? 18। अब आपको 18 को तोड़ना है, ऐसे तोड़ना है जैसे कि प्लस करने से, सेकंड सिंबल तो अपना प्लस का बना हुआ है, प्लस करने से नाइन आ रहा, रूट टू का और कोई मतलब नहीं। वहां पे जैसे हमारा फोकस 15 पे था, यहाँ पे हमारा फोकस सिर्फ नाइन बनाने का है। अब नाइन बनाने के लिए 18 को कैसे तोड़ेंगे ये तो हमने पढ़ा दिया है, सिक्स और three, six into three eighteen, six plus three nine. Equation का सिंबल माइनस प्लस हो तो रूट्स के सिंबल क्या आएंगे? प्लस का प्लस का। इतना खत्म हो जाता अगर रूट नहीं है, लेकिन यहाँ पे रूट टू भी आ जाएगा और यहाँ पे रूट टू भी आ जाएगा। जिस तरह से मैंने आपको कंपैरिजन सिखाया था आपके कोएफिशिएंट वाले, आज नया सिखाया, सिमिलरली इसका भी आज नया सिखाऊंगा। मैंने आपको जो पहले पढ़ाया हुआ है वहां पे कैसे पढ़ाया हुआ, रूट थ्री का 1.71, रूट थ्री का 1.71, रूट टू का 1.414, ऐसा लेके कर सकते हैं। नहीं तो आज के कॉन्सेप्ट से अगर मैं सीखूंगा कॉमन सेंस, तो सबसे पहले मैंने ये कहा था आपको कि सबसे जो कॉमन है वो काट सकता हूं। तो मुझे सबसे थ्री कॉमन दिखा, थ्री काट देने से ये रहेगा आपका थ्री रूट थ्री, थ्री काट देने से ये रहेगा आपका टू रूट थ्री, अरे थ्री टू जा सिक्स ना। अब थ्री काट देने से ये रहेगा आपके पास टू रूट टू और थ्री काट देने से ये आपके पास सिर्फ रहेगा रूट टू। अब यहां पे मैं इधर को अगर स्क्वायर करूंगा तो आरएचएस को इधर भी मुझे क्या करना होगा, स्क्वायर करना होगा। मतलब वाकई में मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर ए बी से बड़ा है तो ए का स्क्वायर भी बी के स्क्वायर से क्या होगा, बड़ा ही होगा, ये तो कंफर्म है। तो सिमिलरली यही मुझे पता चल पाएगा कि क्या कुछ हो रहा है, तो मैं स्क्वायर करूंगा। तो यहां पे स्क्वायर कैसे किया जाता है, थ्री का स्क्वायर होगा नाइन, रूट थ्री का स्क्वायर होगा थ्री, नाइन इंटू थ्री होगा ट्वेंटी सेवन। क्लियर है? सिमिलरली यहां पे टू रूट टू का स्क्वायर करना है ना, तो टू का स्क्वायर होगा फोर, रूट टू का स्क्वायर होगा टू, फोर इंटू टू आ जाएगा एट, कंफर्म।
टू का स्क्वायर फोर, रूट टू का square two, four into two eight. Similarly eight, कुछ गड़बड़ हुआ क्या, two root two, two root two ये है ना, सही है, अरे यहाँ पे टू रूट थ्री है, सॉरी सॉरी सॉरी, ये टू रूट थ्री है, माफ कर दीजिएगा। तो टू का स्क्वायर फोर, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, फोर इंटू थ्री ये बन जाएगा आपका ट्वेल्व, टू का स्क्वायर टू, रूट टू का square two, four into two eight, root two का स्क्वायर हो गया आपके पास कितना, टू। तो जैसे भी मैं अगर करूं ट्वेंटी सेवन को अगर मैं कंपेयर करूं तो वो एट से और टू से दोनों से बड़ा है, ट्वेल्व भी एट से और टू से दोनों से बड़ा है, तो आपका x का वैल्यू हमेशा y के वैल्यू से क्या आने वाला है, बड़ा आने वाला है। जिस तरीके का भी ऐसा सवाल आपको दिया जाए मेरे ख्याल से आप लोग उड़ा सकते हैं अभी प्यार से। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट कैटेगरी की ओर, चलिए जल्दी। तो ये रहा अपना एक वेरी सिंपल सवाल, दस सेकंड में निपटा के आगे बढ़ते हैं। सवाल कुछ इस तरह का रहा है कि एक्स स्क्वायर बराबर 49, वाई क्यूब बराबर 343। आपको यहीं से भी दिख रहा होगा कि एक सेवन होगा और यहीं से दिख रहा होगा वाई सेवन होगा और x is equal to y आप कर देंगे, लेकिन यहां पे x is equal to y इस सवाल का सही जवाब नहीं होगा, गड़बड़ कर दी। कैसे? अगर x square है तो याद रखिएगा अगर आपका पावर इवन है तो आपके दो रूट्स आएंगे, एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव। जैसे कि square of x is equal to 49 होगा तो x का वैल्यू प्लस और माइनस सेवन में आएगा, मतलब x के दो वैल्यूज आया, एक प्लस का सेवन और दूसरा माइनस का सेवन। मतलब जब भी आपके दो रूट्स मतलब पावर इवन होंगे। सिमिलरली अगर कोई आपको बोल देगा कि x का पावर फोर बराबर सिक्सटीन, मतलब चार बार मल्टीप्लाई करने से सोलह आएगा, तो वहां पे आपके दो कॉसेस आएंगे, एक प्लस टू का आएगा, एक माइनस टू का आएगा, क्योंकि प्लस टू को चार बार मल्टीप्लाई करने से सिक्सटीन, माइनस टू को चार बार मल्टीप्लाई करने से सिक्सटीन। तो जब पावर इवन रहता है तो वहां पे आपको दो रूट्स देखने के लिए मिलेगा, एक प्लस का एक माइनस का। क्लियर है यहां तक? अगर इतना तक क्लियर है तो चलिए बढ़ते हैं। इसका अगर पावर मेरा ऑड होगा तो कभी जिंदगी में मत सोचिएगा कि यहां पे दो रूट्स आएंगे, यहां पे एक ही रूट आएगा और वो क्या आएगा वो डिपेंड करता है सवाल के ऊपर, लेकिन एक ही रूट आएगा। अब y का क्यूब 343, मतलब एक ऐसा नंबर बताइए जिसको तीन बार गुणा करने से 343 आ रहा हो, तो वो ऐसा नंबर सिर्फ इकलौता सेवन है, मतलब यहां पे y का वैल्यू सिर्फ प्लस का सेवन आएगा, y का वैल्यू कभी माइनस सेवन नहीं आ सकता। सर क्यों? क्योंकि अगर मैं y का वैल्यू सेवन माइनस सेवन लूं तो y का क्यूब कितना होगा, minus seven into minus seven into minus seven, minus into minus तो प्लस बन गया, लेकिन ये वाला माइनस रह के ये कितने के बराबर होगा, माइनस थ्री फोर्टी थ्री। मतलब अगर सवाल में यहाँ पे y cube बराबर माइनस थ्री फोर्टी थ्री देता तो मेरा वैल्यू y का माइनस सेवन आता, लेकिन यहाँ पे y cube का वैल्यू थ्री फोर्टी थ्री है, इसीलिए इसका वैल्यू किसमें आया, प्लस में आया। सिमिलरली अगर मैं आपको बोल देता x square is equal to forty nine, वाई स्क्वायर, इससे पहले इसका रिलेशन पहले निकाल देते हैं। तो यहाँ पे दो वैल्यूज आए, या तो प्लस का सेवन हो सकता है, माइनस का सेवन। यहाँ पे एक ही वैल्यू आया, क्या, प्लस का सेवन। तो ये प्लस सेवन प्लस सेवन के साथ इक्वल हो सकता है, नहीं तो ये वाला माइनस सेवन इससे हमेशा छोटा रहेगा। तो रिलेशन क्या आया, या तो इक्वल हो सकता है, नहीं तो छोटा हो सकता है, कौन, एक्स। तो आंसर आपका x less equal to y आ गया। लेकिन अगर मैं एक दूसरा सवाल आपको पूछता कि एक्स स्क्वायर बराबर फोर्टी नाइन और वाई स्क्वायर बराबर, सपोज मैं आपको बोल देता सिक्सटी फोर, वाई स्क्वायर बराबर सिक्सटी फोर, तो वहां पे आपका क्या आ जाता, रिलेशनशिप कैन not be established. उसके लिए यही लाइन काफी है। पावर क्या है, इवन है, हाँ sir, x square y square. कितने रूट्स आएंगे, दो रूट्स, एक पॉजिटिव आएगा एक नेगेटिव। तो इसके अगर दो रूट्स आएंगे, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, इसके अगर दो रूट्स आएंगे, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, वो वाला कॉन्सेप्ट याद है ना, सेकंड सिंबल माइनस, उसमें भी एक पॉजिटिव नेगेटिव आता है। तो ये पॉजिटिव हमेशा नेगेटिव से बड़ा होना कंफर्म है और ये नेगेटिव हमेशा इस पॉजिटिव से छोटा होना कंफर्म है। तो अपोजिट साइन मिल गए, कभी बड़ा कभी छोटा पता नहीं चला, तो ढंग का रिलेशन नहीं मिला, relationship can not be established बन गया। डन, क्लियर है? मेरे ख्याल से अभी तक आपने सेशन को लाइक कर दिया होगा, अगर नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए और सेशन को शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि आगे आने वाला है एक धमाकेदार डेसिमल का सवाल। चलिए बढ़ते हैं डेसिमल की ओर। तो दोस्तों ये रहा अपना नेक्स्ट सवाल जो कि बेस्ड है डेसिमल के ऊपर, और ये प्यारा सा डेसिमल वाला सवाल को देखते हैं कैसे सॉल्व किया जाता है। सबसे पहले तो ये डेसिमल गंदगी को ही हटा दीजिए। अब गंदगी को हटाने के लिए हमने हाल ही में सिंप्लीफिकेशन में आपको कहा था कि जहां पे आपको पॉइंट टू फाइव दिखे उसको मैं अगर चार से गुणा कर दूंगा तो पॉइंट टू फाइव वन में एक होल नंबर में कन्वर्ट हो जाएगा और ये डेसिमल का चीज पूरा कट जाएगा। तो अगर मैं पॉइंट टू फाइव को फोर से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये तो वन बन जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे ये वाला पॉइंट टू फाइव भी अपने आप फोर से मल्टीप्लाई होकर वन बन जाएगा, और पॉइंट फाइव को तो दो बार मल्टीप्लाई करने से वन बनेगा, चार बार मल्टीप्लाई करने से तो वो होल नंबर रहेगा ही रहेगा। तो इन सवालों में मुझे बस ये ढूंढना होता है कि क्या कुछ मल्टीप्लाई क्या कुछ डिवाइड करके मैं इन नंबर को होल नंबर बना सकता हूँ। नहीं तो और एक फंडा कीजिए, इसमें बाई हंड्रेड कीजिए, इसमें बाई हंड्रेड कीजिए, इसमें बाई हंड्रेड कीजिए, फिर वो हंड्रेड को ले जाइए उधर, जीरो ही रहेगा। फिर यहाँ पे 25, 35 और 1125 में 5 में कैंसिल कीजिए, अल्टीमेटली आप वहीं पे पहुंचेंगे। कहां दिखाएंगे, पूरे के पूरे एलएचएस में मैंने क्या किया, 4 से मल्टीप्लाई किया। ये कॉमन सेंस था। आप ऐसा भी कर सकते थे कि इसको 100, 100, 100 से मल्टीप्लाई करते तो ये 25, ये आपका आ जाता 350, ये आ जाता आपका 1125 और ये रहता आपका 0 आरएचएस में। लेकिन फिर आप 25 में सबको काटते तो एक नंबर आता, जो कि अभी मैं आपको दिखाता हूं कैसे। अगर मैं 4 से मल्टीप्लाई कर दूं इस इक्वेशन को तो ये कुछ इस तरह बन जाएगा, 0.25 इंटू फोर तो 1 बन जाएगा, तो रहेगा मेरे पास x का स्क्वायर प्लस 3.5 का 4 गुना, 3 का 4 गुना या फिर 3.5 का 4 गुना, 7 दूनी 14, ये बन गया आपका 14x प्लस क्या, ये 11 का 4 टाइम्स होगा 44, 0.25 का 4 टाइम्स होगा 1, 44 प्लस 1 बन जाएगा आपका 45 और ये बराबर होगा 0 का। अब, अब मुझे कुछ नहीं करना, जनरल इक्वेशन आ चुका है, दिख रहा है। 45 को ब्रेक करना है, जैसे कि प्लस करने से 45 14 आ रहा होगा, नाइन और फाइव, इतना पढ़ा है क्या, इसी दिन का इंतजार कर रहे थे, बता भी नहीं सकते इतना। नाइन और फाइव, अब प्लस प्लस में है तो इक्वेशन के सिंबल्स क्या आएंगे, रूट्स के माइनस माइनस आएगा। क्लियर है यहां तक। अब सिमिलरली अगर मैं इस सवाल की ओर बढ़ूं, 0.5 वाई स्क्वायर, अब देखिए यहां पे 0.5 है, यहां पे भी 0.5 है। अब 0.5 को तो दो बार मल्टीप्लाई कर देने से ही काम बन जाएगा ना, सिर्फ टू से मल्टीप्लाई करने से काम बन जाएगा, क्यों ज्यादा टेंशन ले। आप ऐसा भी कर सकते थे, इधर 10 इधर 10 और इधर 10 मल्टीप्लाई करते, इधर भी 10 मल्टीप्लाई करते, ये तो जीरो रहता, फिर ये 5 बन जाता, ये 80 बन जाता, ये 315 बन जाता, फिर 5 में काटते, जहां पे पहुंचते मैं वही दिखाता हूं आप कहां पे पहुंचेंगे। 2 में मल्टीप्लाई करूंगा तो ये बनेगा आपका y का स्क्वायर, अगर मैं प्लस का करूंगा इसमें 2 मल्टीप्लाई होगा, ये बनेगा आपका 16 का y, अब ये 31 का दुगना होगा 62, 0.5 का दुगना होगा 1, तो ये बनेगा 63। 63 को तोड़िए, ऐड करने से 16 चाहिए, 9 और 7। अब इक्वेशन प्लस प्लस में तो रूट्स क्या आएंगे, माइनस माइनस, तो ये माइनस नाइन, ये माइनस सेवन। अब देखिए यहां पे एक इंटरेस्टिंग चीज, माइनस नाइन जो है वो इस माइनस नाइन के साथ इक्वल होगा और इस माइनस सेवन से छोटा होगा, क्योंकि माइनस में जो वैल्यू छोटा होता है उसका ओरिजिनल वैल्यू ज्यादा होता है। लेकिन ये वाला माइनस फाइव इस माइनस नाइन से भी बड़ा है और माइनस सेवन से भी बड़ा है, तो कभी ये बड़ा, कभी ये बड़ा, कभी ये छोटा बड़ा छोटा बड़ा चल रहा है, अपोजिट सिंबल देखने के मिल रहे हैं। तो आपके इन सवालों का जवाब क्या हो जाएगा, प्यारा सा रिलेशनशिप कैनॉट बी एस्टैब्लिश्ड। लेकिन रिलेशन बताने के लिए आपको रूट्स निकालना होगा और रूट्स निकालने के लिए तरीका जरूरी है, तरीका हम बता रहे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल, उससे पहले सेशन को एक बार लाइक जरूर से कर दीजिए और चलते बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। चलिए तो दोस्तों आखिरकार हम पहुंच चुके हैं अपने फाइनल quadratic इक्वेशन जो कि फ्रैक्शन के ऊपर बेस्ड है। इन सवालों को कैसे किया जाता है, आप दिमाग लगाते रहिएगा, लेकिन यहां पे कॉमन सेंस का जरूरत होगा। कैसे? अब देखिए अगर जैसे वहां पे लास्ट इक्वेशन आप कुछ भी मल्टीप्लाई कुछ भी डिवाइड अपने हिसाब से कर पाते हैं, क्योंकि आरएचएस तो अपना जीरो है। तो मैं यहां पे अगर टोटल इक्वेशन में यहां पे एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई कर दूं, टोटल इक्वेशन में एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई कर दूं, तो देखिए एक्स स्क्वायर के साथ एक्स स्क्वायर कट जाएगा। अब ये एक्स स्क्वायर के साथ एक्स डिवाइड होगा तो यहाँ पे सिर्फ एक्स रहेगा और यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई होने से यहाँ पे एक एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो ये एक नॉर्मल quadratic इक्वेशन बन जाएगा बिना फ्रैक्शन वाला। सर कैसे है? अब एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई किए, एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई अगर इस टर्म पे होगा तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कटेंगे, रहेगा क्या आपके पास 95 प्लस अगर ये एक्स स्क्वायर को इसके साथ डिवाइड करूंगा, एक्स के साथ एक एक्स कटेगा, रहेगा एक एक्स और ये 24 यानी कि 24x प्लस ये तो 1 के साथ एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई मतलब एक्स स्क्वायर रहेगा इज इक्वल टू जीरो। हमारा जो quadratic इक्वेशन है वो कुछ इस तरह दिखता है कि एक्स स्क्वायर पहले जाता है, फिर बीच में x वाला टर्म रहता है, फिर लास्ट में 95 रहता है। तभी तो हमारा quadratic इक्वेशन का वो रूल सेटिस्फाई करेगा। फर्स्ट सिंबल सेकंड सिंबल यही तो होते हैं, मैंने सिखाया स्टार्टिंग में, एंड तक पहुंच चुके हैं। अब इसको अगर मुझे तोड़ना है तो 95 को तोड़ना है, जैसे कि 24 आए, 95 तो क्लियरली 5 में जा रहा है, 5 19 या 95। अब 19 और 5 को अगर मैं ऐड करूंगा तो 24 आ जाएगा, तो 19 और 5 के प्यारे से फैक्टर्स नजर आ रहे हैं। इक्वेशन प्लस प्लस में है तो रूट्स आपके क्या आ जाएंगे, माइनस माइनस के आ जाएंगे, तो इक्वेशन के रूट्स आपके मिल चुके हैं माइनस नाइनटीन माइनस फाइव। मजा आया। अब इसका भी मजा लीजिए कैसे, अगर मैं इस टोटल इक्वेशन में एक सिंपल सा वाई स्क्वायर मल्टीप्लाई कर दूं तो यहां पे ये कुछ इस तरह दिखेगा, वाई स्क्वायर के साथ वाई स्क्वायर कट गया, रहेगा आपके पास 88, प्लस यहां पे y के साथ एक y कट गया, 26 इंटू का y, और यहां पे ये आ गया आपका y का स्क्वायर, और ये बराबर आपका जीरो। और विथ टाइम आपको ना ये स्टेप लिखने की जरूरत नहीं, आप उल्टे से आ सकते हैं, ये बीच वाला स्टेप तो बिल्कुल जरूरी नहीं है, वेस्ट आज सिखा रहे हैं ना इसलिए कर रहे हैं। अब उल्टा दीजिए, उल्टा देने से ये कुछ इस तरह दिखेगा, y square plus twenty six y plus eighty eight is equal to zero. अब 88 को क्या क्या तोड़ सकते हैं, eleven into eight, eleven into eight, लेकिन 26 नहीं बनता, इलेवन एट प्लस एट तो 19 बनता है। अब इलेवन एट नहीं गया तो 22 इंटू फोर को ट्राई करूंगा, बिल्कुल 22 इंटू फोर भी बन जा रहा है, प्यारा सा 26, तो 22 बड़ा नंबर, फिर 4 छोटा नंबर, प्लस प्लस है तो इक्वेशन के रूट्स माइनस माइनस। अब बस कंपेयर करना है। अब कंपेयर करते वक्त एक चीज ध्यान दीजिएगा, माइनस नाइनटीन जो है वो इस माइनस ट्वेंटी टू से बड़ा है, कभी छोटा मत कर दीजिएगा प्लीज, और माइनस नाइनटीन जो है वो माइनस फोर से छोटा है, तो कभी बड़ा कभी छोटा, कभी पता नहीं सकते कि वाकई में कौन बड़ा था कौन छोटा था। अपोजिट सिंबल मिल गए, मतलब क्लियरली आपका आंसर क्या हो जाएगा, रिलेशनशिप कैन नॉट बी एस्टैब्लिश्ड। तो अगर मेरे ख्याल से सब कुछ आपके दिमाग में सही से घुसा तो एक प्यारा सा सवाल आपके लिए देके जा रहे हैं, जल्दी से इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे इमीडिएट के इमीडिएट ड्रॉप कर दीजिए, और साथ ही साथ हमें ये पता चल गया चलेगा कि आपने वाकई में इस सेशन से सीख के ही इस कमेंट दिया है, मतलब मुझे ये लगेगा हाँ मेरा मेहनत कुछ फ्रूटफुल हुआ। और साथ ही साथ आप सबका काम है सेशन को लाइक करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर ठोकना, ताकि दूर दूर तक ये सब सेशन पहुंचे। सिंप्लीफिकेशन का भी वो गजब सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और साथ ही साथ अगर आपको सेशन पसंद आया होगा तो कमेंट जरूर करके बताइएगा कि कैसा लगा आपको सेशन, क्या आपके लिए इस सेशन में नया था, क्या ट्रिक आपको मजा आया, सबसे मजेदार क्वेश्चन कौन सा था, सब कुछ कमेंट बॉक्स पे ड्रॉप कीजिएगा। बस यही कह के आज के सेशन को एंड करते हैं। प्रैक्टिस सेशन पे बिल्कुल जुड़िएगा, कल आपका लाइव प्रैक्टिस सेशन होने वाला है quadratic Equation का, तो जितना जल्दी आप इसको कंप्लीट करेंगे और एक थोड़ा प्रैक्टिस खुद करेंगे, कल प्रैक्टिस सेशन में और बेटर आप चीजों को सीख सकते हैं और कुछ नए नए मेथड के साथ। तो बस यही कह के आज के सेशन को एंड करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही क्वालिटी कंटेंट के साथ हम आपके साथ मुलाकात करते रहेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए CAREER DEFINER। तब तक keep loving, keep supporting, tata bye bye. Thank you so much guys for watching, love you, take care, tata bye bye.